Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। डिस्कस करने वाले हैं salary of technician A and salary of senior technician assistant grade B. So video काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, because students का बेसिक क्वेश्चन यही रहता है कि आफ्टर ज्वाइनिंग हमारी सैलरी कितनी रहने वाली है। सो वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं salary for both the post and आपकी promotion कैसे होगी, अलाउंसेस क्या क्या मिलने वाले हैं, आपका leave कितना रहेगा, working days कितने रहेंगे। तो इन सभी टॉपिक्स को हम कवर करने वाले हैं वीडियो में। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले के। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं technician A पोस्ट की, तो इसमें आपकी सैलरी कितनी रहेगी। सो technician A के लिए आपका जो बेसिक पे रहेगा वो है नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, उन्नीस हज़ार नौ सौ जो है आपका बेसिक पे है फॉर technician A. बात करें डीए की, तो डीए आपका महंगाई भत्ता कहलाता है, तो वो आपका थर्टी फोर परसेंट है। एचआरए की बात करें, एचआरए क्या होता है? एचआरए आपका हाउस रेंट अलाउंसेस रहता है, ठीक है, तो वो आपका सिक्सटीन परसेंट है। बात करें टीए की, टीए आपका ट्रैवल अलाउंस रहता है, तो वो आपका वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड फिफ्टी है। डीए और टीए की बात करें तो वो फोर हंड्रेड फिफ्टी नाइन है। अदर अलाउंसेस जो हैं वो आपको टू थाउजेंड मिलते हैं technician A में। टोटल सैलरी की बात करें तो thirty three thousand six hundred जो है आपकी सैलरी है टोटल। इन हैंड आपकी जो सैलरी आती है वो है थर्टी वन थाउजेंड। promotion की बात करें तो आप ज्वाइन करते हो as a technician A, then promote होते हैं आप टेक्नीशियन बी पोस्ट, पोस्ट में, देन टेक्नीशियन सी में, then senior technician assistant B की पोस्ट पे, देन लास्टली जो है आप प्रमोट होते हो टेक्नीशियन ऑफिसर की पोस्ट में, ठीक है। तो आपका, आपने promotion यहाँ पे देख लिया। आप ज्वाइन कैसे कर रहे हैं? आप ज्वाइन कर रहे हैं as a technician A, then promote होते हो आप टेक्नीशियन बी के पोस्ट पे, then technician C, then S T A B. S T A B is senior technician assistant B, then technician officer, okay. उसके बाद leave की बात करें तो आपको कितनी छुट्टियाँ मिलती हैं, तो यहाँ पे आपको एट सी एल मिलती है। सी एल मतलब कैजुअल leave, तो आपके पास आठ सी एल रहती हैं, फिर थर्टी ई एल रहती हैं, ठीक है, तीस ई एल मिलती है आपको और ट्वेंटी हाफ पे leave मिलती है। Job profile की बात करें तो टेक्नीशियन का जो वर्क प्रोफाइल रहता है वो रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस रहता है DRDO डिपार्टमेंट में। आपके लैब में आपको रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस का काम रहता है। अच्छा, बात करें वर्किंग आवर्स की तो देखिए स्टूडेंट्स, आपका जो working days रहता है, अगर उनकी बात कर लें हम लोग, तो आपको वीक में फाइव डेज़ आपका working days रहता है। आपकी सैटरडे और संडे जो रहता है वो leave रहता है। आपको DRDO में सैटरडे को भी leave मिलती है, ठीक है, मतलब फ्राइडे तक आपका जो रहता है वो working days रहता है। चलिए बात कर लेते हैं senior technician assistant grade B post की। तो इसमें जो आपका बेसिक पे रहता है वो रहता है thirty five thousand four hundred, D A आपका थर्टी फोर परसेंट है, एच आर ए आपका सिक्सटीन परसेंट है, टी ए आपका टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड है S T A B post के लिए। STA B क्या है आपका senior technician assistant grade B.
ठीक है। डी ए और टी ए जो रहता है आपका नाइन हंड्रेड रहता है। अदर ऑल जो रहता है वो आपको फाइव थाउजेंड मिलता है। अदर ऑल अलाउंसेस जो है आपको यहाँ पे फाइव थाउजेंड मिल रहा है। टेक्नीशियन में आपको कितना मिल रहा था, टू थाउजेंड, और यहाँ पे आपको फाइव थाउजेंड मिलता है। टोटल जो है आपकी सैलरी वो वो बनती है आपकी sixty one thousand five hundred. In hand कितनी आती है, फिफ्टी एट थाउजेंड जो है आपकी सैलरी इन हैंड रहती है। promotion देखा जाए तो आप ज्वाइन करते हो as a S T A B, then आप प्रमोट होते हो टेक्नीशियन ऑफिसर ए ग्रेड में, then technician officer B, then technician officer C, then technician officer D, and lastly जो है साइंटिस्ट ग्रेड बी पे आप प्रमोट होते हो, ठीक है। तो ये जो था आपका पैटर्न था promotion का। वर्किंग डे सेम है, आपको फ्राइडे तक जो रहता है वर्किंग डेज रहता है, सैटरडे संडे आपका leave रहता है। तो यहाँ पे हमने बात कर ली आपकी technician A की एंड STA B की। तो I hope आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी हो। और बात करें अगर रिज़ल्ट की तो DRDO के रिज़ल्ट के ऊपर मैंने प्लेलिस्ट पे काफ़ी ज़्यादा वीडियो जो है अपलोड कर रखी है, आप DRDO प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए। और अगर आपको कोई और टॉपिक, कोई भी स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो चाहिए होगा कि हमारा Job profile क्या रहेगा एंड कोई भी अदर आपको डाउट्स रहेंगे तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। I will definitely answer you और मैं ट्राई करूँगी कि उस स्पेसिफिक टॉपिक पर जल्द से जल्द वीडियो लेकर आऊँ। Thank you so much everyone for watching this video.